gautam gambhir ने Team India को लेकर दिया है बड़ा बयान। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Team India के हेड कोच gautam gambhir हैं और जिस तरीके से श्रीलंका में ओडीआई मुकाबले में परफॉर्मेंस हुआ वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं लय जो है टूटता हुआ नजर आया, लेकिन एक बार फिर से जिस तरीके से टी ट्वेंटी में श्रीलंका के खिलाफ शानदार प्रदर्शन किया था, वैसा ही कुछ टेस्ट मैच में Team India कारनामे करते नजर आ रही है और इसके पीछे जो श्रेय जा रहा है वो gautam gambhir को जा रहा है और इसीलिए हेड कोच के नाते gautam gambhir ने Team India पर बड़ा बयान दिया है। दरअसल gautam gambhir का कहना है कि Team India जो इस समय है और जो प्लेइंग इलेवन है, जो टीम में हर एक जो खिलाड़ी है वो सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे मजबूत है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को लेकर gautam gambhir ने यह भी कह दिया कि इस बार team India world test championship को लेकर काफी ज्यादा बेकरार है और बिल्कुल ही वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को मद्देनजर रखते हुए टीम काम कर रही है और टीम के सारे सदस्य अच्छे तरीके से इस पे फोकस कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बांग्लादेश को पहले टेस्ट मैच में हराने के बाद जिस तरीके से gautam gambhir जो है खुशियों से लबरेज हुए हैं, उसके बाद तो हर क्रिकेट फैंस यही कह रहा है कि शायद मूड ऑन है और गेम भी ऑन है। फिलहाल आपको बता दें कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भारतीय टीम सबसे नंबर वन पे है, नंबर दो पे ऑस्ट्रेलिया टीम है और नंबर तीसरे पे की बात करें तो हमारे पड़ोसी मुल्क श्रीलंका टीम आ गई है, क्योंकि श्रीलंका टीम न्यूजीलैंड को हराई थी। लेकिन gautam gambhir की बात हो रही है, Team India से बेहतर कोई नहीं है, ये gautam gambhir ने साफ कह दिया है। जिस तरीके से पहले टेस्ट मैच में बांग्लादेश के खिलाफ ऋषभ पंत, आर अश्विन, मतलब पहली इनिंग में चार विकेट गिर जाने के बाद भी गजब की कमबैक हुआ है भारतीय टीम का। इसको मद्देनजर रखते हुए gautam gambhir को यह लग रहा है कि अभी भी, आ, भारतीय टीम बाकी टीमों की तुलना में सर्वश्रेष्ठ है और ऐसे वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के जीतने के चांसेस सबसे ज्यादा भारतीय टीम को होता हुआ दिखाई दे सकता है। रोहित शर्मा की कप्तानी में देखिए जबरदस्त तरीके से ऋषभ पंत का फॉर्म रहा, आर अश्विन गेंदबाजी और बल्लेबाजी से चल पड़े, रविंद्र जडेजा के बारे में आप जानते ही हैं कितनी अच्छी परफॉर्मेंस की, जसप्रीत बुमराह हैं तो बेस्ट, बेस्ट जो, अ, जोड़ी जो कंपेयर किया जाता है वो भारतीय टीम अवेलेबल है, चाहे वो बेस्ट गेंदबाज की बात करें या फिर बल्लेबाज की बात करें। बल्लेबाजी भी उसी तरीके से घातक है और गेंदबाजी भी उसी तरीके से घातक है और शायद इन सब चीज़ों को देखते हुए gautam gambhir ने जो बयान दिया है कि भारतीय टीम अभी विश्व में सबसे नंबर वन पे है और दुनिया की सबसे बेहतर टीम यहाँ पे भारतीय टीम बन चुकी है। इसके अलावा कोई भी भारतीय टीम के टक्कर देने वाली कोई टीम नहीं है। अब इस कमेंट पर आपके क्या राय हैं? gautam gambhir ने जो बात बोली है उसको लेकर आप, आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक बटन दबाइए। दोस्तों आप ही का चैनल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।